नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का इस ऑनलाइन क्लासेज के अंदर हार्दिक स्वागत। मेरे सभी भाइयों को रीट परीक्षा की जो तैयारी करने वालों के लिए बहुत बड़ी अपडेट मैं इस सेशन में लेकर के आया हूँ। रीट परीक्षा को लेकर के जो गठित कमेटी की गई थी साथियों, उसने बहुत बड़ा फैसला ले लिया है, जिसकी आधिकारिक घोषणा साथियों अभी नहीं हुई है, लेकिन जो सूत्रों के माध्यम से पता चला है उसके माध्यम से क्या निर्णय लिया गया है कि रीट का एग्ज़ाम कब होगा और इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी मैं आपको इस सेशन में देने जा रहा हूं। तो मेरे प्यारे साथियों, आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि साथियों ऐसी ऑफिशियल सटीक जानकारी आपको मिलती रहे। तो देखिए साथियों, इस परीक्षा से संबंधित जो भी सरकार ने निर्णय लिया है वो अहम निर्णय रहेगा, लेकिन इस निर्णय से पहले मैं आपको एक ऊर्जावान कोटेशन सुनाना चाहता हूं, जो देखिएगा कि सपनों को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर जीत आपकी है ए दोस्त, बस हर लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखो। प्यारे साथियों, चाहे सरकार कोई भी निर्णय ले ले, हम रीट अभ्यर्थी जो हम रीट की तैयारी कर रहे हैं तो हम अपने सपनों को अपने सांसों के अंदर रख के जमे रहेंगे जब तक कि तब तक रीट की परीक्षा न हो जाए, तब तक हम इसी परीक्षा के संबंध में यानी कि अपने लक्ष्य को अपने निगाहों में रखते हुए हर लक्ष्य के ऊपर अपनी आंख टिके रखेंगे। और इसी आशा के साथ देखिएगा कि सरकार ने इस भर्ती को लेकर के क्या कहा है कि रीट परीक्षा की तिथि में बदलाव के पहले कारण बताएं। गवर्नमेंट ने कहा है कि इन चार कारणों की वजह से हम परीक्षा को इस तारीख तक करवाने जा रहे हैं। सर, आप सभी को पता है साथियों, जैसे कि रीट परीक्षा की तिथि में बदलाव के प्रमुख कारण क्या है, आप सभी अभ्यर्थी इससे बिल्कुल हूबहू है। लेकिन मैं इस सेशन में संपूर्ण जानकारी देने के माध्यम से मैं आपको इस सेशन के माध्यम से बताना चाहता हूं कि रीट परीक्षा जो साथियों अपनी 25 अप्रैल को प्रस्तावित है, उसमें क्या चेंजेस किया गया सरकार ने, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस सेशन में देने जा रहा हूं। तो देखिएगा साथियों कि जो प्रमुख कारण क्या क्या है, एक बार उन कारणों को अपन देख लेते हैं। उसके बाद में साथियों मैंने इसके साथ इसी वीडियो में एक जो गवर्नमेंट का फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का साथियों अभी की न्यूज़ है मैं अटैच कर रखी है। तो साथियों पहला प्रमुख कारण बताया ई डब्ल्यू एस को जो वर्ग है साथियों उसमें अधिकतम आयु सीमा में छूट दे रखी है, उनके बारे में ध्यान में रखते हुए सरकारी फैसला दे रही है। दूसरा, भगवान महावीर जयंती है 25 अप्रैल को, उसको ध्यान में रखते हुए साथ ही फैसला लिया गया है। और तीसरा फैसला सरकार ने कारण बताया कि अभी जो कोरोना की स्थिति है उनको देखते हुए सरकार ने इन तीनों माध्यमों को ध्यान में रखते हुए इस परीक्षा तिथि में बदलाव किया है। और साथियों वो परीक्षा तिथि क्या है वो इस सेशन में अभी साथियों आपके सामने मैंने इसी वीडियो में एक क्लिप जोड़ रखी है, उस क्लिप के माध्यम से आपको पता चल जाएगी कि आखिर रीट की परीक्षा कब होने वाली है और क्या यह तारीख बिल्कुल सही है या नहीं, इसकी भी संपूर्ण जानकारी मैंने आपको इसी सेशन में दे रखी है।
तो साथियों, आप इस सेशन को अधिक से अधिक शेयर कर दें और यदि आपको साथियों ये न्यूज़ पसंद आए तो लाइक अवश्य करें। आपका अपना चैनल आपके लिए हमेशा तत्पर रहता है। तो देखिए साथियों, इस सेशन में जो मैंने आपको मैंने बताया था पहले भी, तो आप एक बार क्लिप आप सुन लीजिएगा कि क्या है वो क्लिप।
चलिए रुक करते अब एक और बड़ी खबर का। रीट परीक्षा तिथि में बदलाव के संकेत, जानकार सूत्रों ने दी जानकारी। 26 जून को हो सकता है परीक्षा का आयोजन। महावीर जयंती व अन्य त्योहारों को देखते हुए सरकार ले सकती है अहम फैसले। हालांकि अभी नहीं कोई आधिकारिक पुष्टि, कल हो सकती है तिथि बदलाव की आधिकारिक घोषणा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान के अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जारोली ने की थी घोषणा। पूर्व में 25 अप्रैल को रीट परीक्षा करवाने की कर दी थी घोषणा। तो बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं और ये बड़ी खबर रीट परीक्षा तिथि में बदलाव के संकेत से जुड़ी हुई। जानकार सूत्रों ने जानकारी दी है कि 26 जून को हो सकता है परीक्षा का आयोजन।
है सरकार, दिक्कत कहाँ है?
सर रीट वाला बताएं, क्योंकि जैन समाज है, काफी वो कर रहा है इसके लिए। महावीर।
विचार करेंगे, उनका ज्ञापन आया हुआ है और वैसे भी ईडब्ल्यूएस में भी कल जो है वो माननीय मुख्यमंत्री जी ने आयु की छूट की घोषणा की है, तो इन दोनों तथ्यों के ऊपर कल हम लोग मुख्यमंत्री जी से और अधिकारियों से चर्चा करेंगे।
तो साथियों, आपने क्लिप सुन लिया। अब देखिए कि सरकार के पास में संभावित तारीख साथियों इन्होंने 16 जून जो बताई है, तो इस सूत्रों के जो न्यूज़ में साथियों 16 जून बता रखी है, लेकिन मेरे हिसाब से या एक कोई काफ़ी निर्णय जो मैंने कमेंट बॉक्स में सेशन बॉक्स पढ़े थे, काफ़ी पोस्टें पढ़ी थी, काफ़ी सारे पोस्टों को देखते हुए, काफ़ी सारे कमेंट सेशन को देखते हुए मैंने अनुमान लगाया है कि रीट की परीक्षा कौन कौन सी तारीख को हो सकती है। या तो 2 मई को हो सकती है, या साथियों 20 जून को हो सकती है, या अपने साथियों 18 जुलाई को हो सकती है, या 8 अगस्त को हो सकती है। जब भी हो साथियों, सपनों को अपनी निगाहों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर जीत आपकी है ए दोस्त, बस हर लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखो। इसी साथियों, इसी जोश के साथ में अपने को, अपनी पढ़ाई को कामयाब बनाने के लिए अपने को साथियों लक्ष्य के ऊपर टारगेट रखना है, ना कि परीक्षा तिथि के ऊपर। क्योंकि साथियों, हम जब भी एग्ज़ाम हो हमारा, उस एग्ज़ाम को टॉप करना है। हर वो रात, हर हर वो रात जिसकी नींद तुमने पढ़ाई के लिए कुर्बान कर दी, वो अपना कर्ज साथियों अवश्य चुकाएगी। यानी कि अपने अपनी पूरी मेहनत जिस लक्ष्य के प्रति लगा रखी है साथियों, वो लक्ष्य अपने को एक दिन अवश्य अपने सीमा तक या अपने गंतव्य तक अपने को पहुंचाएगा। इसी आशा के साथ साथियों अपने को डटे रहना है। मैंने साथियों न्यूज़ के साथ साथ इस सेशन में आपके जोश को भी बढ़ाया है और ऐसी ही कोई इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं आप तक अवश्य पहुंचाऊंगा। इसी आशा के साथ में साथियों आप हमारे साथ बने रहें। यदि आपका कोई भी अमूल्य सुझाव इस वीडियो को लेकर के है तो कमेंट सेशन में अवश्य बताएं। और इस साथ साथ साथियों आपसे एक बार पुनः गुजारिश करना चाहता हूं कि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें। साथियों देखिए, मैंने आपके लिए काफ़ी सारे इस सेशन में ऐसे कोटेशन जोड़ रखे हैं जो कि आपको ऊर्जावान बना सके। सिर्फ नब्बे दिन दिल से लगाकर मेहनत कर लो, यकीन मानो तुम बाकी लोगों से बहुत आगे निकल जाओगे। तुम्हारा अगला साल एक बहुत अलग होगा, क्योंकि साथियों अभी भी हमारे पास में रीट एग्ज़ाम को लेकर के नब्बे दिन का समय और रहेगा। अनुमानतः जो डेट आएगी उसमें अपने साथियों 90 डेज मिलने वाले हैं। तो अपने को इन नब्बे दिन का ऐसा उपयोग करना है कि जो हम पिछले तीन सालों से काम कर रहे हैं उन तीन सालों के काम को ऐसा काम कर लें कि अब मेरिट नहीं, उस मेरिट की भी मेरिट बन जाए तो भी हमारा स्थान उस मेरिट में होना चाहिए। इसी आशा और इसी उमंग के साथ अपने को इस सेशन के साथ साथियों जो मैं आपके सामने बता रहा हूँ उन्हीं को ध्यान में रखते हुए अपने लक्ष्य के प्रति अडिग रहना है। एग्ज़ाम एक दिन अवश्य होगा, चाहे वो कौन सी भी डेट को हो जाए, लेकिन हमारा टारगेट और हमारा लक्ष्य हमारे सामने रहेगा तो हम अवश्य सफल होंगे। किसी भी प्रकार के अफवाहों में न आए। काफ़ी सेशन मैंने ऐसे देखे, वीडियो देखे जिसमें कह रहे हैं कि रीट के पेपर बिक रहे हैं, वो बिक रहे हैं। साथियों चाहे कुछ भी हो जाए, अपने को सिर्फ एक पोस्ट से मतलब है, अपने को तो एक सीट से मतलब है। तो अपनी तैयारी को और अपने लक्ष्य को ध्यान रखते हुए इसी सेशन के आपको इसी प्रकार जोश के साथ पढ़ते रहना है। इसी आशा के साथ में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमारे इस सेशन को देखा, अपना अमूल्य समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.